हेलो स्टुडेंट्स आज आपको सब्जेक इंग्लिश में चाप्टर नुम्बर त्री आई-व़च सिख्याने वाली हूँ हमने इसके पहले भी आई-वच के वच सिख्ये थे पर आज हम नए फॉनिक वच एफट के सिख्यने वाले हैं इसके लूग इन पार्ड यह क्या लिखा है? इपन, इपन Everyone look at the picture यह देखो तो, यह क्या है? ये जो पिक्चर है, ये चाहिका कप है, इसके पास हुमने ये क्या रखा है, ये पैसे रखे है आपको बता होगा सबको, आप होटल में खाना खाने चाते हो, तो जब खाना खा लेते हो, इसके बाद वेटर आपको बिल दे जाता है तो हमें रुपीज पे करने होते है, तो हम जो बिल होता है, उसके रुपीज पे करते है, पर इसके साथ थोड़े से मनी हम वो वेटर को भी गिफ्ट करते है तो उस बैकर को हम जो एक्स्ट्रा रूपिस देते हैं उसको क्या बोलते हैं? टीप बोलते हैं तो यह देखो यहां पे यह है टीप टाईपा टीपा टाईपा टीपा फिर next word रीड कीजिए यह क्या है? जाईपा जीपा लोकेट था पिक्चर यह जीप का पिक्चर तो जीप यानि की chain आपके स्कूल बैग में भी लगी होती है आपके पैंट मे भी लगी होती है आपके पॉर्स में आप पाउच यूज करते हो इसमें भी लगी होती है तो यह है जीप जीप को हम ओपन और close करते हैं, चीकिए? तो look at the picture, यह zip का picture है यह तो साप ने देखा है तो यह है zip Look at the next word Which word is this? यह है फाइटा यह क्या है? फाइटा तो फाइटा क्या होता है? फाइटा, फीटा यह देखो हम फीट कैसे रेते हैं? यह देखो यह लगका क्या कर रहा है? यह exercise कर रहा है व्यायाब कर रहा है तो हमें अगर healthy रहना है fit रहना है तो every morning we have to do exercise हम exercise करके हमारे body को fit रख सकते हैं तो यह है fit तो आप सब को भी अगर सब भी को healthy रहना है तो सब भी को every morning 10 minutes, 15 minutes ऐसे exercise करके अखनी body को fit बनाना है तो यह है fit for it of it for it of it now look at the next word which word is this यह रीड कीचिये तो for it of it यह लड़के को देखो आपको पता है सभी बच्चे को cricket है ना वो बहुत ही पसंद होता है साब की फैबरेट गेम होती है बोल्स की क्या तो cricket यह देखो यह अपने बैक से अपने बोल को ऐसे बार रहा है आपने भी देखा होगा cricket की जो गेम चल रही होती है उसमें बैक स्मेन है वो बोल को चोका, चका लगा रहा होता है ना तो वो अपने बोल को अपने बैक से ऐसे हिट करता है तो यह है हिट हाईटा, हीटा हाईटा, हीटा Now look at the next picture and next word देखो यह क्या लिखा है यहाँ पे को-ई-टा को-ई-टा यानी को-ई-टा, की-टा हम कैसे speak करेंगे को-ई-टा, की-टा Look at the picture देखो आप कभी कीचन में गया होगे ना तो आपने देखा होगा कभी ऐसे कीचन में स्पून की, नाइफ की जो सारी चीज़े साथ रखी होगी है स्पून है, नाइफ है तो उसकी कीट होती है आपके पास घर में दवाई की भी कीट होगी अगर हमें कहीं कुछ लग जाता है तो सारी दवाई बुखा रहता है, कहीं लगता है, तो हम बॉक्स में कीट में दवाई रखते हैं, ऐसे स्पून की कीट होती है, फिर इस तरह ही जो मिकेनिक होता है, उसके पास किसकी होती है, उसके पास स्कुरू ड्राइवर, ऐसे एकसेटरा, जो होता है, वो कीट में रखा होता है, तो यह ह कीट, कोईटो, कीटो आपकी मम्मी के पास मैंकव की कीट होगी जिसमें सारा सामन मैंकव कपड़ा होता है तो ये है की कोईटो, कीटो कोईटो, कीटो कभी आप डॉक्टर के पास गए होगे न, तो वहाँ भी आपने देखा होगा, नर्स के पास सारा किट के अंदर सारा सामान होता है फिर यह किसका पिक्चर है, यह वर्ड रीड कीजिए तो, यह कौन सा फॉनिक वर्ड है सा इटा, मिंस क्या होगा, सा इटा सीटा, देखो तो यह पिक्चर, यह जो लड़की है, यहाँ पे स्टूल है तो यह लेकी स्कूल स्टूल के ऊपर यहां पे बैठी है तो आप जो बैठते हो उसको क्या बोलना है? सीट जो हम बैठते हैं उसको हम क्या बोलते है? सीट बोलते है तो यह है सीट साइटा सीटा साइटा सीटा फिर नेक्स्ट वर देखिए क्या लिखा है फो इक सा यानि क्या होगा फो इक सा फिक्स कर दिया तो यह देखो तो यह पिक्चर कहां पर जा रहा है देखो देखो यह रहो कहां पर गया यास यह पिक्चर यहां पर गया देखो यह जो लड़का है न वो अपनी साइकिल के दोनों विल को यहां से fix कर रहा है क्या कर रहा है? fix कर रहा है यह लड़का अपनी cycle के दोनों विल को यहां से बीच में screw से fix कर रहा है तो यह picture है fix for it's up, fix up for it's up, fix up then next word क्या है रिपकी जिटो यह कौन सब पॉनिक्स वर्ड है? यह वर्ड है mix मो इक्स यानि की mix क्या हुआ? mix हुआ देखो यह जो चैफ है देखो तो यह यहां पे जो भेल बना रहा है आप जब भेल बना दी है आपकी ममा तो उसके अंदर क्या डालती है? उसके अंदर जो खुरे मम्रे होते है से होती है फिर अलग-अलग डिफरेंट-डिफरेंट टैफ्स की चतनी होती है वो डाल के यहां पे mix करती है तो यह है mix ऐसे हिला रहा है तो यह है mix क्या कर रहा है यह? mix कर रहा है तो यह है mix मा इक्सा, मीक्सा मा इक्सा, मीक्सा तो आप हम एक बार यह सब भी वर्ट को फिर से रिवाइस कर देता है look at the picture and look at the word टाइपा, टीपा जाइपा, जीपा फाइटा, फीटा हाइटा, हीटा next, यह क्या है? काइटा, कीटा साइटा, सीटा फाइक्सा, फीक्सा मा इक्सा, मीक्सा तो आप सब को अब हमने जो इसके पहले वर्ट सिखे थे फॉनिक के और यहाँ पे जो आज वर्ट सिखे है हम एक बार फिर से वो सब भी वर्ट को रिवाइस कर देते है ठीक है? ओके तो चला बच्चो, अब हम पूरे चप्टर का एक बार रिविजन कर लेते है चला रेडियो हो जाओ, जल्दी से कामा लरी आप देको यापे का इड़ कीड़, का इड़ कीड़, लाइड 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 चाइनकी कि आ Kashा ग्राद मार भाल जा गाल प survivा कि आ गाल पうभ ट खब प थीन स्वड़ सबस्फार जास ब्लता ग्राद भिना जा ग्राम ग्राद मार कि म 카 तन ए हका ग्राद कि दिला वा इना वी न दा इपा इपा, दा इपा इपा, हा इपा ही पा, हा इपा ही पा, ला इपा ली पा, ला इपा ली पा, सा इपा सी पा, सा इपा सी पा, ता इपा इपा इपा, दा इपा इपा इपा, जा इपा इपा इपा, जा इपा इपा इपा, जा इपा इपा इपा, जा जाली पुखेपा, जाली पुखेपा, जाली पूखेपा, पुखेपाँ केकर जाई जूखेपा, तो आपको ये वीडियो देखना है और पूरे वर्ड्स का लिखते हुए रिविजन करना है ठीके बच्चों? बाई! पूरे वीडियो देखना है